तो Southern ब्रेव ब्रेव वर्सेस यहाँ पे वेल्स फायर के बीच में मैच खेला जाएगा मेरे भाई। ऑलरेडी ये टीम एलिमिनेट हो चुकी है, इसके पास खोने के लिए कुछ नहीं है। और इस टीम, इस जैसी टीम मैं बोलूँ यहाँ पे कि जो ऑलरेडी बाहर हो जाती है तो जो घुसने वाली टीम है उसको बाहर करके चली जाती है मेरे भाई। इंपॉर्टेंट बहुत है मैच, सेकंड पोजीशन पे है और सबसे बढ़िया नेट रन रेट है प्लस जीरो पॉइंट फाइव का। अगर आज नॉर्दर्न जीत जाती है तो फिर और मज़ेदार हो जाएगा यहाँ पे ये कंपटीशन, जो कि हो जाएगा तीन टीम के बीच में, नॉर्दर्न, Southern एंड बर्मिंघम, ठीक है। और ये अगर मैच जीतते हैं तो डायरेक्टली क्वालिफाई कर जाएंगे, हार जाएंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी क्योंकि फिर वो नेट रन रेट से डिसाइड हो रहा हो जाएगा। अगर वहाँ पे बर्मिंघम हारता है तो, अगर जीता तो वो क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात किया जाए तो इस जैसी टीम मैंने बोला कि इनके पास कुछ खोने के लिए है नहीं, तो एकदम बेखौफ क्रिकेट खेलेगी और हो सकता है कि उलट फेर कर दे मेरे भाई। बाकी यहाँ पे मार्केट फेवरेट देखिए उल्टा ही बोल रहा है, साठ परसेंट यहाँ पे बोल रहा है कि वेल्स ये मैच जीतेगा और चालीस परसेंट यहाँ पे Southern के साथ है। रेट कुछ है कि sixty six to seventy one पैसा यहाँ पे Southern फेवरेट मानी जा रही है इस मैच को जीतने के लिए। तो रेट का साथ तो है लेकिन मार्केट का विन प्रोबेबिलिटी का साथ नहीं है Southern के साथ। तो इस मैच में मज़ेदार होने वाला है। अगर एंट्री आता है तो सीधे सत्तर पैसा को खा के वेल्स को प्लस करने का आएगा अगर वेल्स जीतेगी तो, ठीक है। बाकी अगर बात करें तो कल दो मैच है साढ़े सात बजे और the rose bowl Southampton में मैच है। और अगर बात किया जाए साउथहैम्पटन, साउथहैम्पटन इनका होम ग्राउंड है Southern का, तो सबसे बड़ा डायमेंशन वाइज वेन्यू है। यहाँ पे फर्स्ट बैट को जम के फ़ायदा होता है, रन मार दीजिए, उसके बाद डिफेंड करा लीजिए। टैक्टिस वर्क करता है कि एक टाइप एक तरफ यहाँ पे बड़ा है जिधर डायमेंशन उधर खिलवाइए, उधर शॉट लगवाइए, फंसेगा ही फंसेगा प्लेयर। तो ये यहाँ पे चलता है मेरे भाई, ठीक है। बाकी ओवरऑल सरफेस का बात करेंगे, कैसा होगा मैच, वेन्यू कैसा है, कौन सी टीम जीतेगी, सेशंस कैसे घटेंगे, नेक्स्ट लेवल काम चल रहा है मेरे भाई। अगर बात किया जाए तो अठारह बटा अठारह लास्ट मैच, लास्ट अठारह से अठारह मैच मेरा पास रहा है भाई, मतलब फेल ही नहीं है लास्ट अठारह मैच। तो नेक्स्ट लेवल काम चल रहा है, बहुत तगड़ा यहाँ पे प्रॉफिट करवा के दिया जा रहा है पंटर को, और सेशन का काम भी उसी लेवल का है। तो आप जुड़िए, कमाइए, देखिए कैसा काम चल रहा है, रिकवर करना है तो करिए, बाकी पैसा आपकी मर्जी आपकी है मेरे भाई। यहाँ पे स्कैन करके ज्वाइन हो सकते हैं और seven four two eight five two five seven six seven पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मैच और सेशन के लिए। और हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा Telegram चैनल का, जाके ज्वाइन हो जाइए, फ़ायदा उठाइए, मैच सेशन का कमाइए, रिकवर करिए, एज it is follow करते रहिए और बुकी से रात में हिसाब मिलाते चलिए मेरे भाई, ओनली प्रॉफिट ही दिखेगा। बाईस डिग्री टेम्परेचर है, चांसेस ऑफ रेन निगेटिव है, इकसठ परसेंट ह्यूमिडिटी है, पेस और बाउंस बहुत अच्छा है यहाँ पे, टिपिकल इंग्लैंड वाला सरफेस है। बाकी देखिए सत्तर मैच हुआ है, तैंतालीस बार फर्स्ट बैट, छब्बीस बार सेकंड बैट, एक मैच टाई रहा है, एवरेज एक सौ बासठ का है, दो सौ इक्कीस हैम्पशायर का यहाँ पे हाईएस्ट है और लोएस्ट यहाँ पे ग्लैमॉर्गन का एट्टी सेवन फोर टेन है। ये T twenty point of view से है मेरे भाई। एक सौ पचास से नीचे बीस बार लगा है, one seven one fifty two one sixty nine सत्रह बार, one seventy two one eighty nine उनतीस बार, एबव वन एटी सिर्फ चार बार लगा है। तो डायमेंशंस का असर दिख रहा है कि ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस नहीं होते, ठीक है। ऑब्वियसली यहाँ पे छक्का मारने के लिए जाइएगा, जो दूसरे ग्राउंड में छक्का यहाँ पे फंस जाइएगा, आप कैश हो जाइएगा। देखिए एक सौ छब्बीस का टारगेट Southern दी ट्रेंट इसको चेज कर गई, इतना आसानी से नहीं, आठ विकेट चला गया था इनका भी, ठीक है। आठ में से पाँच विकेट पे से तीन विकेट स्पिनर्स, पाँच विकेट पेसर्स, एक विकेट स्पिनर। फिर एक सौ सोलह का टारगेट यहाँ पे मैनचेस्टर ओरिजिनल्स मारी, Southern उसको चेस करेगी, छः में से छः विकेट पेसर्स, तीन में से दो विकेट पेसर्स ने निकाला है। तो ओवरऑल लास्ट तीन मैच यहाँ पे यही दिख रहा है कि ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैचेस नहीं हुए। फर्स्ट बैट करने वाली टीम जो भी है वो नहीं जीत पाई है क्योंकि टारगेट ही बड़ा नहीं खड़ा कर पाई है। तो ये तो क्लियर हो गया कि यहाँ पे अगर फर्स्ट बैट करने वाली टीम 140 145 का टारगेट अचीव करती है तो बहुत अच्छा सर वो आराम से टारगेट फिर डिफेंड होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे, प्रोबेबिलिटी 90% का हो जाएगा। 138 देखिए यहाँ पे Southern के खिलाफ लंदन मारी और उसको फिर Southern चेस कर गई। आठ विकेट पेसर्स, एक विकेट स्पिनर्स, दो विकेट पेसर्स, एक विकेट स्पिनर्स, 26 विकेट पेसर्स ने और स्पिनर्स ने यहाँ पे आठ विकेट निकाला है। तो पेसर्स को यहाँ पे ज़्यादा मदद है as compare to spinners. Head to head में छः मैच हुआ इन दोनों के बीच में, Southern पाँच जीती है, एक वेल्स फायर जीती है, तो Southern काफ़ी डोमिनेट कर रही है over Welsh Fire. Home ground पे तीन मैच खेली और तीनों हराई है मेरे भाई वेल्स को Southern ने। लास्ट पांच में से देखिए तो पांचों मैच यहाँ पे Southern जीत के आ रही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं Southern का विन है, लॉस है, विन है, विन है, विन है। तो लास्ट पांच में चार जीत के आ रही है। वहीं वेल्स फायर का loss, no results, loss, win, loss है। तो एक मैच जीती है लगातार में, लास्ट तीन में से दो हारी, एक नो रिजल्ट ही रहा है। तो इनका कंसिस्टेंसी दिखा ही नहीं है वेल्स फायर का। एक दो प्लेयर ही बैटिंग से एकदम कंट्रीब्यूट ही नहीं कर पाए हैं। बैरिस्टो के अलावा मुझे नहीं लगा कि कोई भी थोड़ा बहुत फॉर्म भी दिखाया है और वो भी लास्ट मैच खेला नहीं। देखिए लास्ट दस दस मैच पकड़ते हैं तो यहाँ पे चार मैच वेल्स जीती है, चार मैच Southern जीती, छः मैच Southern जीती है। तो Southern यहाँ पे अच्छा पिक कर रही है, अच्छा फॉर्म दिखा रही है। इनके कैप्टन खुद फॉर्म में जेम्स विंस, और एवरेज 141 का है, 196 हाईएस्ट, 117 लोएस्ट है इनका। देखिए यहाँ पे 116 ही इनका एवरेज दिखा रहा है जो कि क्वाइट लो है। बैटिंग एकदम कोलैप्सेबल दिख रहा है एकदम। 159 ही हाईएस्ट है, 87 लोएस्ट है। और तीन मैच इस वेन्यू पे खेली, तीनों हारी, 132 एवरेज है, 145 हाईएस्ट, 107 लोएस्ट है। ये लास्ट दस में से छः जीती, 132 ऑन एन एवरेज है, 147 हाईएस्ट है, 117 लोएस्ट है। तो ये तो क्लियर हो रहा है कि यहाँ पे ज़्यादा लास्ट दस मैच में भी 132 के करीब करीब एवरेज मान के चलिए, ठीक है, ज़्यादा रन लगता नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो सेशल टिप्स का बात करें तो यहाँ पे तीस, sixty nine, one hundred five, one hundred fifty, ये तो बहुत ज़्यादा दिखा दिया, इस पर आप यकीन नहीं करिए। इस पर क्या करिए कि 130 के करीब करीब यस कर सकते हैं, यहाँ पे पंचानवे के करीब करीब यस कर सकते हैं, बाकी ये दोनों ऑन एन एवरेज ठीक दिख रहा है। प्लेइंग इलेवन का बात किया जाए तो James Vince, Andre Fletcher, Lewis Diplow, Alex Davies, Laurie Evans, Kieron Pollard, Chris Jordan, Jofra Archer, Akeal Hosein, Danny Briggs, Tymal Mills. इधर देखा जाए तो स्टीव स्केनाजी जो कि बैरिस्टो की जगह है, Tom Kohler Cadmore, Glenn Phillips, Joe Clarke, Tom Abell, Luke Wools, Luke Wells, David Willey, Ross Whiteley, Matt Henry, Haris Rauf और डेविड पेन। तो ये वेल्स फायर का प्लेइंग इलेवन है। अब इधर देख सकते हैं जेम्स विंस अट्ठाईस, फिफ्टी टू, सेवेंटी थ्री, नब्बे, बीस। तो लास्ट पाँच में से एक इनिंग छोड़ दिए तो हर मैच में कंट्रीब्यूट करके दिया है जेम्स विंस ने। ल्यूइस डिप्लो पाँच चार इक्कीस नौ इक्कीस, आंद्रे फ्लेचर एक एक अड़तीस बीस साठ। तो जब से ये आए कुछ खास इनका परफॉर्मेंस नहीं है, एलपीएल में भले ही फॉर्म में थे। अट्ठाईस पाँच सोलह तीस चौबीस, एलेक्स डेविस का ठीक है, अच्छा कंट्रीब्यूशन कर दे रहा है, लेकिन बड़ा इनिंग नहीं है इनसे। लॉरी इवेंस दो चार दो पाँच पच्चीस पाँच, मतलब फॉर्म में ही नहीं दिखे हैं इस साल। कायरन पोलार्ड अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये पैंतालीस रन।
अठारह सत्रह अड़तीस thirty seven zero one zero two zero, ये पाँच छक्का जो मैच निकलवाया सात पैसा का ट्रेंड के अगेंस्ट अपनी टीम भी यही थी, ठीक है। क्रिस जॉर्डन तीन एक दो तीन दो बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर देता है और बॉलिंग देखिए क्या शानदार किया है इस साल। डैनी ब्रिक्स भी अच्छा बॉलिंग किया है, दो तीन जीरो तीन दो, बहुत ज़बरदस्त इकोनॉमिकल एंड विकेट टेकर। यहाँ पे one one zero three zero Akeal Hosein, Tymal Mills zero एक चार दो दो, एक्सपेंसिव हो जा रहा है लेकिन विकेट मिल जा रहा है, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला। जोफ्रा आर्चर दो zero triple one, Glenn Phillips एकदम फॉर्म में नहीं है, दस आठ छः ग्यारह जीरो, आप देख सकते हैं। टॉम कोलर कैडमोर चौवन तीन चौदह चार बाईस, ये लगा था कि निकाल दिया मैच, फॉर्म में भी आ गया है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन मैच नहीं निकला इनसे। नौ दस पाँच पाँच जीरो जो Clarke out of form, Tom Abell भी नहीं है, सात ग्यारह तैंतीस बारह सोलह, इसकी नाजी तीस छः तेईस छः पंद्रह, लास्ट मैच ही खिलाया गया और ठीक परफॉर्म किया। इस मैच में एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप इनसे कि ये चलेंगे। ल्यूक वुल्स का भी कुछ खास फॉर्म नहीं है, चार दो आठ जीरो तेईस, लेकिन बॉलिंग कर लेता है, जीरो वन वन जीरो दो, रॉस वाइटली जीरो तेरह इकतालीस दस जीरो, डेविड विली तीन इक्कीस एक तेरह चार एक एक जीरो जीरो जीरो। तो बैटिंग से आपको क्या लग रहा है? कोई भी नहीं दिख रहा है, सब स्कैटर्ड दिख रहा है। मैट हेनरी ग्यारह एक तीन बारह सोलह एक दो एक जीरो तीन, ये ठीक बॉलिंग कर रहा है। हारिस रऊफ देखिए चार दो है और तीन है, तो बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बेस्ट ऑप्शन है। जीरो एक दो जीरो दो, डेविड पेन भी थोड़ा ऑन एंड ऑफ है। बाकी यहाँ पे Alex Davies, James Vince, Tom Kohler Cadmore, Kieron Pollard, Chris Jordan, David Willey, Henry Paine, Mills, Jofra Archer और हारिस रऊफ। हारिस रऊफ यहाँ पे दो विकेट निकाल ही दे रहे हैं तो वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है और यहाँ पे ज़्यादा रन नहीं लग रहा तो अच्छे ऑप्शन है। बाकी क्रिस जॉर्डन बहुत बैट एंड बॉल से कंट्रीब्यूट कर रहा है, फॉर्म के हिसाब से इनके साथ भी जा सकते हैं दोनों बैटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। बाकी ड्रीम इलेवन की अपडेटेड टीम चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके ज्वाइन करिए। नेक्स्ट लेवल टीम फ्री में आ रहा है और seven four two eight five two five seven six seven पे कॉन्टैक्ट करिए मैच और सेशन के लिए। और इसका भी टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिए डेमो के लिए। चलिए bye, love you, take care, good night.